गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। तो चलिए हम देख लेते हैं मार्केट में हमें किस प्रकार काम करना चाहिए। तो मार्केट यहाँ कहीं ओपन हो रहा है, तो देखिए जो यहाँ पे बाइंग हुई थी ना, तो उसको मार्केट ने एक अच्छा बेनिफिट दिखाने के बाद इतना रिवर्स किया, तो या तो वो निकल गया होगा या अगर वो बैठा है तो उसे बहुत अच्छा प्रॉफिट हो रहा है। तो इसकी तो हमें चिंता है नहीं कि मार्केट इसके स्टॉप लॉस खाने के लिए आएगा। अब दूसरा देख लेते हैं, यहाँ पे जो सेलिंग करके गया था ना, उसको इतना प्रॉफिट देखने के बाद मार्केट यहाँ कहीं ओपन हो रहा है, तो अगर इससे अपर साइड निकलता है तो मार्केट को इसके स्टॉप लॉस मिल जाएंगे, अवेलेबल हो जाएंगे और ये पोजिशनल स्टॉप लॉस होंगे। तो अगर यहाँ पे अगर स्मार्ट मनी का पैसा होगा तो थोड़ा सा मार्केट एक रेड कैंडल वगैरह भी हमें दिखा सकता है। अगर नहीं दिखाता तो मार्केट में एक मेजर मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है बाइंग साइड का, लेकिन वो ज़्यादा नहीं मिलेगा क्योंकि यहाँ पे दो या तीन दिनों के हमें पोजिशनल सेलर है नहीं। यहाँ पे जो कल हुए हैं ना, जो कल सेलिंग हुई है वही सेलिंग हमें देखने को मिलेगी, तो ज़्यादा हम अपर साइड भी एक्सपेक्टेड नहीं कर सकते, मार्केट कहीं से भी रिवर्स भी हो सकता है। तो पोजिशनल स्टॉप लॉस को हमें फाइंड आउट करना है, लेकिन हम ज़्यादा अपर साइड ये एक्सपेक्टेड नहीं कर सकते, मार्केट कंटिन्यू ऐसे अप साइड चलता रह जाएगा। तो पहले अगर मार्केट थोड़ा सा होल्ड वगैरह करे ना तो फिर हमें बहुत ही अच्छा ट्रेड मिल सकता है, लेकिन अगर जल्दबाजी में ऐसा निकल गया ना तो फिर हमें सोच समझ कर चलना पड़ेगा। फिर हमें जो नया चार्ट बन रहा है उसके अकॉर्डिंग हमें स्टॉप लॉस फाइंड आउट करने पड़ेंगे, उसके अकॉर्डिंग काम करना पड़ेगा। लेकिन ये थोड़ा सा होल्ड वगैरह कर गया ना, अगर यहाँ पे रेड वगैरह कैंडल बना गया तो मुझे अच्छा ट्रेड मिलने की संभावना है। लेकिन अगर ये कंटिन्यू बाइंग साइड चला गया, होता क्या है कि यहाँ पे देखिए केवल कल कल वाले जो सेलर है ना उनके पोजिशनल वो पड़े हैं यहाँ पे स्टॉप लॉस, तो वो कितने के होंगे, ज़्यादा मोमेंटम नहीं कर पाएगा मार्केट। तो इसलिए अगर दो या तीन दिन के स्टॉप लॉस मिलते ना तो हमें एक अच्छा मोमेंटम मिल सकता था। तो मार्केट का ओपन होने का वेट करेंगे, अकॉर्डिंग टू उसके चार्ट के पोजीशन बनाए। अगर मार्केट अपसाइड जाता है, अगर डाउन साइड आता है तो मैं यहाँ पे देखूंगा कि चार्ट में कितना डाउन साइड मोमेंटम आएगा, उसके अकॉर्डिंग मैं पोजीशन बनाने की कोशिश करूँगा। तो मार्केट का ओपन होने का वेट करते हैं, फिर हम पोजीशन बनाएंगे। तो चलिए मार्केट ओपन हो चुका है, मैं यहाँ पे पोजीशन बनाने वाला हूँ। तो दोनों का पहले मैं करता हूँ, bank nifty में कॉल बाय कर लेता हूँ, फिर मैं आपको रीज़न एक्सप्लेन करूँगा एक्सप्लेन करूँगा कि यहाँ पे पोजीशन क्यों बना रहे हैं हम। तो पहले हम बाय कर लेते हैं यहाँ पे bank nifty का कॉल, और दूसरा मैं बाय कर लेता हूँ nifty के अंदर भी बाय कर लेंगे हम। थोड़ा सा मैं मोमेंटम कोशिश कर रहा हूँ कैप्चर हो जाए हमें, थोड़ा सा नेगेटिव साइड का मोमेंटम आ रहा है nifty के अंदर, लेकिन कोई प्रॉब्लम वाली बात है नहीं, हम कॉल साइड में जाना पसंद करेंगे nifty के अंदर भी। तो मैं इसके अंदर भी अपनी पोजीशन बना लेता हूँ। तो हमने दोनों इंडेक्स में पोजीशन बना लिया और फोर थाउजेंड के अराउंड, फाइव थाउजेंड के अराउंड अपना लॉस नज़र आ रहा है। तो देखिए लॉस तो चलता रहेगा हमारा, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ मैंने पोजीशन यहाँ पे कॉल साइड की क्यों बनाई है। तो देखिए मैंने आपको पहले भी बताया था कि मार्केट में पोजिशनल स्टॉप लॉस है, यहाँ पे सेलर के मिल जाएंगे।
बाइंग वगैरह जो मेजर बाइंग हुई थी वो या तो हुई थी यहाँ पे, और यहाँ पे जो बाइंग हुई थी वो बहुत ही स्लाइट बाइंग थी, तो इसका मार्केट को स्टॉप लॉस खाने का ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा नहीं। तो थोड़ा बहुत मार्केट अगर यहाँ पे स्टॉप लॉस क्रिएट कर पाता है तो जो पोजिशनल जो यहाँ पे सेलर के जो स्टॉप लॉस पड़े हैं तो मार्केट यहाँ आया हुआ है। देखिए अब यहाँ पे जो मेजर सेलिंग है पोजिशनल वाला, और यहाँ पे उनके स्टॉप लॉस पड़े हैं मार्केट में, यहाँ पे पड़े होंगे। तो अगर मार्केट यहाँ पे थोड़ा सा नेगेटिव साइड का मोमेंटम क्रिएट करके तो अगर अपर साइड निकलता है तो हमें बहुत ही अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तो मैंने बिल्कुल जो लॉजिक आपको मैंने समझाया था ना, उसी के अकॉर्डिंग मैंने पोजीशन पोजीशन बनाई है। मैं भी इसमें थोड़ा बहुत लॉस देखने को मिल सकता है हमें, क्योंकि मार्केट में हमने देखिए वेट तो किया है अच्छा, मार्केट में दो चार मिनट हमने देखा था कि मार्केट कैसे काम कर रहा है, उसके बाद मैंने यहाँ पे पोजीशन बनाई है। तो एक मोमेंटम हमें मिल गया ना तो उसमें हमारा प्रॉफिट मिल जाएगा, लेकिन इसमें लॉस भी हो सकता है क्योंकि मार्केट में थोड़ा सा इसको अगर डाउन साइड क्रॉस करता फिर हम पोजीशन बनाते तो हमारे लिए और भी अच्छा होता। लेकिन मैं स्टॉप लॉस के लिए काम करता हूँ, जो इसका हाई है उसके ऊपर है ना स्टॉप लॉस पड़े हुए हैं, वो खाने के लिए अगर मार्केट आता है तो मुझे बेनिफिट मिलेगा, अगर नहीं जाता है तो मुझे थोड़ा लॉस बुक करना पड़ सकता है। यही बिल्कुल एक्चुअल में रियल में मेरा पोजीशन बनाने का कारण है। अब इसमें देखते हैं क्या होता है, थोड़ा सा वीक तो दिखा रहा है मार्केट, लेकिन देखते हैं क्या होता है। अगर हमें स्टॉप लॉस मिल जाएंगे तो अच्छा काम करेगा, अदरवाइज हमारा लॉस भी बुक करना पड़ सकता है। करंट की बात करें तो इलेवन थाउजेंड के अराउंड अपना लॉस नज़र आ रहा है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं, लॉस प्रॉफिट चलता रहेगा मार्केट में। वेट करेंगे थोड़ा, पोजीशन का आ रहा है, नेगेटिव मोमेंटम आ रहा है, आप सपोर्ट रेजिस्टेंस वगैरह देख लीजिए। वैसे तो मैं इसको यूज़ नहीं करने वाला। थोड़ा सा यहाँ पे हम पोजीशन बना लेते हैं ना, आप देखिए bank nifty में ये मोमेंटम आ रहा है, यहाँ पे हमारा जो पोजीशन बना लेते तो हमारे लिए बहुत भी अच्छा होता है, लेकिन कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, हमें पोजीशन बनाइए, सोच समझ कर बनाइए, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं। थोड़ा सा वेट करते हैं, देखते हैं इस पोजीशन में क्या मिलता है हमें। तो यहाँ पर जो अपना प्रॉफिट है वो ट्वेंटी एट के राउंड चलने लग गया है। तो मार्केट देखिए, मैं आपको मार्केट का चार्ट दिखा देता हूँ क्या चल रहा है। तो मार्केट में देखिए अगर हम यहाँ पे पोजीशन बनाते तो ये पूरा पूरा मोमेंटम हमें कैप्चर हो जाता, लेकिन कोई प्रॉब्लम वाली बात है नहीं। थोड़ा सा हमें टेन थाउजेंड का अराउंड हमें लॉस नज़र आया था, वो हमें अब प्रॉफिट में कन्वर्ट हो गया है। अदरवाइज़ क्या होता, वो भी हमारा प्रॉफिट ही होता। टेन टेन थाउजेंड वाला जो लॉस नज़र आया था ना, वो भी हमारा प्रॉफिट ही होता। और अब हम करंट के बात करें तो जो हमारा प्रॉफिट है वो ट्वेंटी सिक्स के राउंड चल रहा है, तो इसमें आप टेन थाउजेंड और जोड़ लीजिए, थर्टी सिक्स के राउंड हमारा प्रॉफिट नज़र आ रहा होता। लेकिन कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं, अभी भी मार्केट के पास पोजिशनल स्टॉप लॉस पड़े हुए हैं, तो थोड़ा सा वो मोमेंटम हमें मिल जाएगा तो अच्छी बात है। अदरवाइज़ ये कहीं से भी रिवर्स कर सकता है। क्यों कर सकता है? क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा पोजिशनल स्टॉप लॉस है नहीं। अगर इनके पोजीशन रिवाइंडिंग वगैरह हो जाती है तो उसके बाद मार्केट रिवर्स भी कर सकता है कहीं से भी। तो देखते हैं इसी मोमेंटम में हमारा प्रॉफिट बुक हो जाना चाहिए। वैसे तो एक अच्छा तेज़ी का मोमेंटम आया हुआ है। तो दूसरा मैं आपको nifty भी दिखा देता हूँ। तो nifty भी अपर साइड आने लग गया है, थोड़ा सा होल्ड करते हैं पोजीशन को, कहीं से भी रिवर्सल आ सकता है। थोड़ा सा चांसेस तो है रिवर्सल के, मुझे भी नज़र आ रहा है, आपको भी नज़र आ रहा होगा, लेकिन क्या करें, पोजीशन को होल्ड तो करना पड़ेगा। ऐसे निकलेंगे तो बात बनेगी नहीं। ट्वेंटी सिक्स के राउंड अपना प्रॉफिट चल रहा है, ट्वेंटी सेवन के राउंड। मैं सोच तो रहा हूँ कि पुट की पोजीशन बना लूँ यहाँ पे, थोड़ा सा ये मोमेंटम मिल जाए ना, पुट की पोजीशन बना लूँ, मुझे लगता है कि यहाँ पे मोमेंटम मिल जाएगा, लेकिन नहीं बना सकता, फिर अच्छा नहीं लगेगा कि बार बार मैं पोजीशन चेंज करूँगा तो। लेकिन अब तो बैठ गए ना मार्केट में, जो लॉस प्रॉफिट मिलेगा उसमें निकलेंगे। बहुत अच्छा चल तो रहा है मार्केट, थोड़ा सा अगर ये स्टॉप लॉस क्रिएट करके चलेगा तो हमारे लिए बहुत ही अच्छा बेनिफिट मिल जाएगा। नेक्स्ट मोमेंटम में हम अपना प्रॉफिट बुक कर लेंगे, ज़्यादा वेट करेंगे नहीं, क्योंकि यहाँ पे पोजिशनल स्टॉप लॉस ज़्यादा नहीं है हमारे पास, है स्टॉप लॉस लेकिन ज़्यादा नहीं है। अगर मेजर स्टॉप लॉस पड़े होते तो मैं वेट कर लेता, यहाँ पे सेंटिमेंटल भी नहीं है ज़्यादा। तो देखते हैं इसमें क्या होता है, वेट करते हैं एक बार पोजीशन का। अभी तो हमें करंट की बात करें तो 22 के अराउंड ही अपना प्रॉफिट चल रहा है, वेट करते हैं। तो यहाँ पे जो अपना लॉस है वो 39 के अराउंड चल रहा है और मार्केट देखिए यहाँ आया हुआ है। तो अगर मार्केट इस स्विंग को अगर क्रॉस करता है तो हमें कहीं ना कहीं लॉस बुक करना पड़ सकता है, क्योंकि फिर मार्केट इसको जो साइकोलॉजी लेवल है ना इसको अप्रोच करेगा और तब तक हमारे पास होगा नहीं कि हम मार्केट में होल्ड करें पोजीशन को, क्योंकि उस समय हमें लॉस बुक करना पड़ेगा। तो फिर हम अकॉर्डिंग टू लॉस बुक करेंगे। तो देखते हैं मार्केट इसका ब्रेकडाउन दे पाता है या नहीं पाता। अगर दे पाता है तो कितना हमें लॉस नज़र आता है, तो उसके अकॉर्डिंग हम काम करते हैं, होल्ड करते हैं पोजीशन को, कोई चिंता वाली बात नहीं। अगर हम लॉस बुक करना पड़े तो लॉस भी बुक कर लेंगे। तो थर्टी सेवन के अराउंड अपना लॉस नज़र आ रहा है, होल्ड करते हैं पोजीशन को। तो चलिए यहाँ पे हम लॉस अपना बुक कर रहे हैं, तो 49 के अराउंड अपना लॉस यहाँ पे नज़र आ रहा है, 50 भी चला गया। तो प्रॉफिट इतना जल्दी नहीं होता, लेकिन लॉस जल्दी हो जाता है। तो हमारा जो टोटल लॉस है हमने 53 के अराउंड अपना लॉस बुक कर लिया है। तो चलिए अब हम जान लेते हैं हमने लॉस यहाँ पे बुक क्यों किया। देखिए पहला तो रीज़न है कि एक अमाउंट ऑफ लॉस के बाद हमें निकालना पड़ा पड़ेगा ही पड़ेगा। लेकिन दूसरी मैं बात आपको बता देना चाहता हूँ कि आप ये सोच सकते हैं कि हमें कुछ प्रॉफिट भी नज़र आ गया तो क्यों ना हमने पोजीशन को पहले ही लॉस क्यों नहीं निकाला। तो देखिए मेरी कुछ टेक्निक्स है, मैं उसके अकॉर्डिंग ही काम करता हूँ। तो आप मेरा जो trading स्टाइल है उसको कॉपी मत कीजिए। जो मैं आपको जो आपको मैं रीज़न बताता हूँ ना, मैंने पोजीशन क्यों बनाई क्यों निकाली, उसको आप देखिए, उसको आप समझिए, तब आपको बेनिफिट मिलेगा। अगर आप मेरा trading स्टाइल कॉपी करने की कोशिश करोगे तो उसमें आपको मे बी समझ में नहीं आए, मे बी आप उस तरह पोजीशन को होल्ड ना कर पाओ, मे बी आप उस तरह से ट्रेड ना कर पाओ। लेकिन जो आपको मैं टेक्निक्स बताता हूँ ना, मैंने किस प्रकार पोजीशन बनाता हूँ, क्यों बनाता हूँ, तो वो आप समझ सकते हो मार्केट्स में।